तो जय हिंद दोस्तों, आज कुछ खास धमाकेदार जो है हम लोग सीखने वाले हैं। आज आपको जो हाई स्कूल में स्टूडेंट हमारे हैं और बोर्ड एग्ज़ाम का परीक्षा देने जा रहे हैं, यस, तो उनके लिए खास बातें बताने जा रहे हैं कि आज आपको बताएंगे आपका जो फर्स्ट मार्च को English का पेपर होने वाला है UPBOARD 2023 का, तो उसमें आपको ये जानना ज़रूरी है कि पेपर जो हमारा है वो कैसा होगा, यानी कि कौन से कौन से प्रश्न जो है पेपर में आएंगे। आज एक एक पॉइंट करके हम आपको पूरा पेपर डिटेल में बताएंगे। तो कुछ मिनट का ये वीडियो है जिसको आपको बढ़िया से देखना है और ये समझना है कि क्या किस तरह से आएगा, तो उस पर हम चर्चा करेंगे। जैसे कि हमारा पहला जो क्वेश्चन है आप देखेंगे तो सेक्शन ए हमारा आता है, कौन सा सेक्शन, सेक्शन ए हमारा आता है। सेक्शन ए में क्या होता है कि यहाँ पर जैसे आप देख रहे होंगे तो यहाँ पर लिखा है जो है आपका, क्या लिखा है कि रीड द फॉलोइंग पैसेज। क्या लिखा है, रीड द, क्या लिखेंगे, read the following passage, read the following passage carefully. क्या लिखते हैं, केयरफुली। तो read the following passage carefully and, and फिर क्या हो गया, आंसर। क्या लिखेंगे, आंसर द क्वेश्चंस। क्या questions given below, given below it. तो आपको ये पता लग रहा है कि read the following passage I carefully and answer questions given below it. तो इसमें क्या होगा दोस्तों कि आपको ऐसे एक जो है कोई आठ दस लाइन का पैसेज दे देगा और ये अनसीन पैसेज होगा, ये रीडिंग स्किल के अंतर्गत आता है। किसके, इसको हम बोलते हैं रीडिंग। क्या बोलते हैं, रीडिंग स्किल के अंतर्गत आता है, जिसमें आपको एक पैसेज दिया जाएगा। और जो हमारा, हमारे हाथ में जो पेपर है, ये पेपर भी हमारा कब का है, दो हज़ार बाईस का है। तो दस नंबर का आपका जो है पहला क्वेश्चन जो है दस नंबर का है, जिसमें आपका तीन नंबर का एक क्वेश्चन होगा, फिर तीन नंबर का होगा, बाकी दो दो नंबर का होगा। यानी टोटल मिला के चार क्वेश्चन आपको जो है फेस करना है। चारों को अच्छे से अगर आप पढ़ पाएंगे तो वहाँ आसानी से आप अच्छा नंबर ला सकते हैं। तो यहाँ तीन और तीन छः और दो दो आठ, तो जिसमें आपको दो क्वेश्चन जो है यहाँ पर कहता है कि कोई दो, ये दो क्वेश्चन होंगे, ये आपके मीनिंग से, किससे, मीनिंग से रिलेटेड होंगे। और इसमें दोनों में जो है क्या होगा कि कोई मीनिंग दिया होगा, इसकी खासियत क्या होगी कि अगर मीनिंग जो, जो वर्ड ढूंढने के लिए कह रहा, अगर वो पैसेज में है, तो अगर पैसेज में है तो इसका मतलब बाहर से आपको उसका लिखना है, और यदि वो मीनिंग जो है पैसेज में नहीं मिल रहा है, इसका मतलब उस मीनिंग का जो है, अ, शब्द जो है उसमें पैसेज में होगा। तो इस तरह से हमारा सेक्शन ए जो है रीडिंग स्किल बढ़िया से तैयार हो सके। सेक्शन बी कौन सा, सेक्शन बी। तो सेक्शन बी के अंतर्गत जो है हम क्या करते हैं कि सेक्शन बी जो हमारा है इसमें आप देख रहे हैं कि write a letter to your friend, यानी कि एक तो आपका इसमें आएगा लेटर, तो लेटर आएगा, या इसमें आप क्या करेंगे अप्लीकेशन, क्या अप्लीकेशन, तो लेटर या एप्लीकेशन आपको लिखने के लिए आएगा किसमें, सेक्शन बी में। तो चाहे आप क्या लिखिए, लेटर लिखिए और चाहे एप्लीकेशन, दोनों में से किसी एक को करना है। और इसका जो मार्क्स इसमें है वो चार नंबर का है। कितने का है, चार नंबर का है। तो इसमें आपको हम बताएंगे कि यहाँ पर आया है कि वाटर सप्लाई पे आया है, तो आप इलेक्ट्रिक लाइट जो है ख़राब हो जाए उस पर याद कर लीजिए, या आप जो है नगर निगम के द्वारा जो है वहाँ पर अपने नगर निगम में जो है साफ़ सफाई को लेके जो है आप याद कर सकते हैं। यहाँ पर ब्रदर किस मैरिज के लिए हुआ है, तो आप टूर पे जाने के लिए अथवा जो है आ, क्या बोलते हैं कि आप हिल स्टेशन पे जाने के लिए जो है आप एप्लीकेशन लेटर अपने पापा को लिख सकते हैं, या आप जो है यहाँ पर सिस्टर की शादी है उसमें अपने दोस्त को इनवाइट करने के लिए ये सारी चीज़ जो है याद कर सकते हैं। फिर उसके बाद ये जो है आपका हो गया क्वेश्चन नंबर टू, और इसी सेक्शन बी में क्वेश्चन नंबर थ्री होता है, तो जिसको हम पहले जो है ये हमारा लॉन्ग, क्या लॉन्ग कंपोजिशन, कंपोजिशन जो है होता था, या हम इसको बोलते हैं एस्से, क्या बोलते थे एस्से। लेकिन अब इस समय हमारा क्या आता है कि write a paragraph on topic in the about eighty, यानी साठ से आपको अस्सी शब्दों में इसको लिखना है। और ये जो है एक यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हेडिंग भी आपको चार या पाँच देगा, तो ऐसे कोई भी आप याद किए होंगे कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर वो ऐसे आता है जो आपने याद किया है तो आप ध्यान रखना इसमें जो है पॉइंट दिए गए होते हैं, इसमें हेडिंग दिए गए होते हैं, और उन्हीं हेडिंग को डाल के उस एस्से के बारे में आपको लिखना होता है, उस टॉपिक के बारे में लिखना होता है। तो ये सेक्शन बी में आपको लेटर और एप्लीकेशन लिखना है। सेक्शन जो आपका बी का क्वेश्चन नंबर सेकंड और थर्ड में जो है आपको कोई आता है क्या आर्टिकल लिखने के लिए, तो यहाँ पर हेडिंग भी दिया होता है। तो इस तरह से साठ से अस्सी शब्दों में आपको लिखना है और इसमें कोई दिक्कत नहीं, बड़े आसानी से आप कर सकते हैं। तो जैसा कि हमने कहा कि कोई आप इसमें पैराग्राफ आएगा या आर्टिकल आएगा, तो पैराग्राफ या आर्टिकल दोनों में से किसी एक को ही केवल करना है। फिर सेक्शन हमारा सी आता है, कौन सा, सेक्शन सी। सेक्शन सी के अंतर्गत क्या आता है कि इसमें जो है आपको आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, क्या लिखा जाता है कि आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। तो आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन का मतलब हो गया कि जो प्रश्न दिए जा रहे हैं उसका जवाब देना है, जिसमें आपको करीब पाँच क्वेश्चन, कितने, फाइव क्वेश्चन आपको मिलते हैं और पाँच क्वेश्चन आपको अल्टरनेटिव, कैसे अल्टरनेटिव, अल्टरनेटिव माने बहुविकल्पीय जो है पाँच क्वेश्चन मिलते हैं। तो आपको जो है यहाँ पर क्या करना है, तो ये पाँच क्वेश्चन जो है फाइव मार्क्स, कितने, फाइव मार्क्स यानी पाँच मार्क्स के भी होते हैं, तो इनको आपको लिखना होता है। इसके बाद फिर आपका एक क्वेश्चन नंबर क्या होता है कि चार, कितना, एक क्वेश्चन नंबर चार के अंतर्गत आता है और इस सेक्शन आपका क्या होता है सी। क्वेश्चन नंबर पाँच में क्या होगा कि इसके अंतर्गत आपको जो है क्या पूछा जाता है, आपको नरेशन पूछा जाएगा, पैसिव वॉइस पूछा जाएगा, प्रीपोजिशन पूछा जाएगा और प्रीपोजिशन के अलावा जो है आपको कंप्लीट द सेंटेंस, क्या कंप्लीट द सेंटेंस पूछा जाएगा और पंक्चुएशन पूछा जाएगा। तो आपका क्या हो गया, नरेशन हो गया, पैसिव वॉइस हो गया और पंक्चुएशन हो गया, कंप्लीट द स्पेलिंग हो गया और प्रीपोजिशन हो गया। तो इस तरह से एक दो तीन चार पाँच, पाँच टॉपिक इसमें से पूछा जाता है। तो जहाँ पर इसमें क्या करना है आपको कि पाँच दूनी दस, आपको कंप्लीट द स्पेलिंग जो है इसमें जो है भराना यानी कंप्लीट द स्पेलिंग जो आता है, कंप्लीट द सेंटेंस, तो इसको भी हम करते हैं। तो ये आपका हो गया। क्वेश्चन नंबर इसमें सिक्स आपका आता है। तो सिक्स में क्या होता है कि ट्रांसलेशन होता है, क्या होता है, ट्रांसलेशन। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में जो है आपका ये क्या होगा, ट्रांसलेशन होगा। तो ट्रांसलेशन में क्या है कि बहुत ही इजी आता है और ये ट्रांसलेशन आपका केवल पाँच नंबर का आएगा, कितने, पाँच नंबर का। तो ये पाँच नंबर आसानी से आप पा सकते हैं।